Hello everyone, welcome to Zara food and blog. आज हम बनाने जा रहे हैं कद्दू की सब्ज़ी। कद्दू की सब्ज़ी का नाम सुन के वापस मत जाइएगा। आज मैं आपको रेसिपी के साथ साथ कद्दू से होने वाले फ़ायदे के बारे में भी बताऊंगी। फ्रेंड्स, कद्दू जो होता है वो डायबिटीज़ कंट्रोल करने में बहुत फ़ायदेमंद है, आँखों के लिए ही बहुत फ़ायदेमंद है, हमारी हड्डियों को और इम्यूनिटी को काफ़ी स्ट्रॉन्ग करता है और वेट लॉस के लिए भी बहुत असरदार होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, vitamin A, vitamin C, fatty acid और विटामिन ई भी होता है, जो कि हमारे बालों और हमारी स्किन के हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। मैंने यहाँ एक पूरा कद्दू लिया है जो कि एक किलो दो सौ ग्राम का था। पीसेस में कट कर लिया है, इसका पल्प नहीं निकाला है, सिर्फ इसकी सीड अलग की है। ये काफ़ी सॉफ्ट है इसलिए इसका छिलका भी नहीं निकाला है। और इसमें कुछ मसाले जाएंगे। टू टीस्पून साबुत धनिया है, वन टीस्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून कलौंजी जिसे मंगरेल कहते हैं, और हाफ टी स्पून है सौंफ। इसका सबका हम एक पाउडर बनाएंगे, हल्का सा रोस्ट करेंगे। चार सूखी लाल मिर्चें हैं जिसको तड़के में यूज़ करेंगे। मैंने कढ़ाई में ये तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। सरसों के तेल में बहुत ही अच्छी बनती है। अगर आप रिफाइंड पसंद करते हैं तो आप उसमें बना लें। हाफ टी स्पून मैंने मेथी ली है और वन टीस्पून लिए हैं सरसों के दाने। इसको हम क्रैकल कर लेंगे। जब ये क्रैकल हो जाएंगे तो इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून ये है हींग, और ये जो सूखी मिर्चें थी वो भी डाल दी हैं। अगर हींग आपकी काफ़ी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर में है तो आप इसको और कम डालिएगा। अच्छे तरीके से हम ऑयल के साथ सब्ज़ी को मिक्स कर देंगे। ये सब्ज़ी जो है थोड़ा बनने के बाद कम हो जाती है, इसीलिए मैं इसमें अभी नमक नहीं ऐड कर रही हूँ। इसको मैं पाँच मिनट के लिए ऐसे ही तेल के साथ फ्राई करूँगी। उसके बाद मैं इसमें नमक और मसाले ऐड करूँगी। कवर कर देंगे इसको। पाँच मिनट हो गए हैं। ढक्कन हटा के इसको हम इसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून फुल है ये नमक, क्योंकि सब्ज़ी हमारी ज़्यादा है। हाफ टी स्पून मैंने इसमें डाला है हल्दी का पाउडर, वन टीस्पून है ये लाल मिर्च का पाउडर, और ये मसाला है जो अभी मैंने आपको दिखाया था, इसको मैंने पीस लिया है, पाउडर बना लिया है। ये टू टीस्पून हुआ है, ये पूरा हम डाल देंगे। उसी हिसाब से मैंने पाउडर बनाया था, ये उतना ही हुआ है कि हम सब्ज़ी में डाल दें। अगर आप ज़्यादा बना लेते हैं तो इसको आप रख सकते हैं, बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आप करेले की सब्ज़ी में डालें या और सब्ज़ी में डालें, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे फिर से कवर कर दे रही हूँ मैं थोड़ी देर के लिए। पाँच मिनट के लिए कवर किया था, वापस खोला है। सब्ज़ी ने काफ़ी पानी रिलीज़ कर दिया है अपना।
अभी ये सॉफ्ट तो हो गई है, लेकिन अच्छे से टेंडर नहीं हुई है, अच्छे से नहीं गली है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून है ये सब्ज़ी मसाला पाउडर। अगर आप सब्ज़ी मसाला नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसकी जगह पर गरम मसाला यूज़ कर लीजिए, लेकिन सब्ज़ी मसाला डालने से इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। कवर कर दीजिए फिर से इसको पाँच मिनट के लिए। देखिए कितना पानी सब्ज़ी ने रिलीज़ कर दिया है। मैंने इसको लो फ्लेम पे रखा हुआ था क्योंकि इसमें पानी मैंने नहीं डाला था, लेकिन इसने काफ़ी पानी रिलीज़ कर दिया है। फ्रेंड्स, हमारे यहाँ जो कद्दू मिलते हैं ना, वो काफ़ी सॉफ्ट और बहुत ही अच्छे मिलते हैं, बहुत फ्रेश मिलते हैं। अगर आप जो कद्दू बना रहे हैं वो इतना फ्रेश नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिएगा ताकि आपके मसाले जले नहीं। अब इसमें मैं डाल दे रही हूँ ये टू टीस्पून है आमचूर का पाउडर, सब्ज़ी में हल्का खट्टापन लाने के लिए। टू टीस्पून ही मैंने डाला है ये गुड़, जिसे मैंने बारीक कर लिया था। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप चीनी डाल लीजिए इसकी जगह पर। अगर आपको चीनी भी पसंद नहीं है तो आप इसको ऐसे ही डाल बनाइए, ये बहुत टेस्टी बनेगी। लेकिन इस तरह का खट्टा मीठा टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा लगता है। थोड़ी देर के लिए फिर बंद कर दीजिए। सब्ज़ी हमारी गल चुकी थी। हरी धनिया डाल दीजिए ऊपर से। ये बहुत ही देखने में अच्छी लग रही है, खाने में भी बहुत टेस्टी थी। गर्मा गर्म आप इसको पराठे के साथ, पूरी के साथ, चपाती रोटी के साथ सर्व करिए। जो लोग नहीं पसंद करते हैं ना कद्दू की सब्ज़ी, वो भी खाने लगेंगे। आप एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए और कमेंट में बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। गर्मा गर्म सब्ज़ी सर्व करिए, ऊपर से गार्निश कर दीजिए हरी धनिया के साथ। कितनी अच्छी लग रही है ये देखने में और ये खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। आप रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।